Swasth Bharat कार्यक्रम के आज के अंक में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। जोहार। कहते हैं नेत्रदान महादान। इसके द्वारा हम किसी की रंगहीन दुनिया को रंगों से भरी दुनिया बना सकते हैं। इसीलिए प्रत्येक वर्ष भारत में राष्ट्रीय नेत्रदान पखवाड़ा मनाया जाता है, जो 25 अगस्त से लेकर 8 सितंबर तक मनाया जाता है। अभी नेत्रदान पखवाड़ा चल रहा है, तो चलिए आज के कार्यक्रम में हम नेत्रदान की बात करते हैं। नेत्रदान क्यों जरूरी है, नेत्रदान के समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और नेत्रदान कौन कौन कर सकते हैं, इन सभी बातों की चर्चा हम आज के कार्यक्रम में करेंगे। इस संबंध में जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ हैं शहर की जानी मानी नेत्र रोग विशेषज्ञ डॉक्टर भारती कश्यप। हम आपको बता दें कि doctor Bharti Kashyap Kashyap memorial eye bank की मेडिकल डायरेक्टर के साथ साथ संस्थापक भी हैं, जिनके हिस्से में बिहार और झारखंड में पहला नेत्र प्रत्यारोपण करने का गौरव प्राप्त है। साथ ही ये हम आपको बता दें कि Kashyap memorial eye bank Bihar और झारखंड का पहला एक्टिव बैंक है। डॉक्टर भारती, आपका हमारे कार्यक्रम में स्वागत है।
Thank you.
इसके साथ ही हमारे साथ हैं डॉक्टर निधि गडकर कश्यप, जो कॉर्निया प्रत्यारोपण की विशेषज्ञ हैं, जिन्हें International Council of Ophthalmology of Cornea की सम्मानित अंतर्राष्ट्रीय फेलोशिप भी प्राप्त है। साथ ही कॉर्निया प्रत्यारोपण की विधि डॉल्क और डिसेन में इन्हें विशेष तजुर्बा भी हासिल है। डॉक्टर निधि, आपका हमारे कार्यक्रम में स्वागत है। सबसे पहले डॉक्टर भारती, हम आपसे बात करना चाहेंगे और जानना चाहेंगे कि झारखंड बिहार में नेत्रदान और नेत्र प्रत्यारोपण की क्या स्थिति है।
सबसे पहले तो मैं आपको इसका इतिहास बता दूं कि हमारे झारखंड बिहार में, संयुक्त बिहार और झारखंड में पहला जो नेत्र प्रत्यारोपण हुआ वह स्वर्गीय डॉक्टर भरत प्रसाद कश्यप द्वारा 1989 के 1 जनवरी को किया गया। उस समय तक इसके पहले कभी नेत्रदान नेत्र प्रत्यारोपण नहीं हुआ था और ये आंखें स्थानीय नेत्रदान द्वारा नहीं मिली थी। इसे ऑस्ट्रेलिया से डॉक्टर पीटर एंडरसन लेकर आए थे, क्योंकि और ये नेत्र श्रीलंका के थे, क्योंकि श्रीलंका में सबसे ज़्यादा नेत्रदान होते हैं और वहाँ से पूरे विश्व को दिए जाते हैं। तो वहाँ से लेकर के आए और फ़र्स्ट जनवरी जो पिकनिक का दिन होता है, उस दिन 1989 में स्वर्गीय डॉक्टर भरत प्रसाद कश्यप ने इनका प्रत्यारोपण पीटर एंडरसन के साथ मिलकर किया और इससे ही झारखंड बिहार का पहला नेत्र प्रत्यारोपण शुरू हुआ। इसके बाद 16 वर्षों तक एक विराम आया क्योंकि स्थानीय नेत्रदान हुआ ही नहीं।
जी।
1985 के दिसंबर में स्वर्गीय हरिप्रसाद के स्थानीय नेत्रों के दान से डॉक्टर बीपी कश्यप और मैंने फिर से इस काम को शुरू किया और इसमें टाइम्स ऑफ़ इंडिया मीडिया की बहुत बड़ी भूमिका रही और इसमें एक 16 वर्ष का गैप रहा और 16 वर्षों के गैप के बाद यह हुआ, इसको इस झारखंड बिहार के स्थानीय नेत्रों के दान के बाद हुए इस पहले नेत्र प्रत्यारोपण का मीडिया में बहुत बड़ा कवरेज हुआ और लोगों को इससे नेत्रदान के प्रति काफ़ी प्रेरणा मिली और इसके बाद स्थानीय लोगों द्वारा नेत्रदान शुरू हो गया।
जी, ये बहुत ही अच्छी बात है कि आपके द्वारा यहाँ पर नेत्र प्रत्यारोपण की जो है वो गतिशीलता बढ़ाई गई और इसमें आपका बहुत ही अहम भूमिका अहम भूमिका रही है। इसके बाद हम जानना चाहेंगे कि क्यों करें नेत्रदान?
देखिए, भारत में, हमारे देश में जो दृष्टिहीनता का जो सबसे तीसरा बड़ा कारण है वह है कॉर्निया जनित दृष्टिहीनता।
जी जी।
और जो हमारे देश में एक लाख बीस हज़ार दृष्टिहीन लोगों का बैकलॉग है और यह एक लाख बीस हज़ार जो दृष्टिहीन लोग हैं, इसमें प्रति वर्ष 25 से तीस हज़ार कॉर्निया जनित दृष्टिहीन लोग जुड़ रहे हैं। हमारे देश में 25 लोग हर हज़ार व्यक्ति में कॉर्निया जनित दृष्टिहीनता के शिकार हैं, जबकि विदेशों में तीन लोग एक हज़ार लोगों में कॉर्निया जनित दृष्टिहीनता के शिकार हैं। दूसरी बात यह है कि आँखें न खरीदी जाती हैं, न बेची जाती हैं और न फैक्ट्री में बनाई जाती हैं।
जी हाँ, जी हाँ।
तो अगर कोई व्यक्ति कॉर्निया जनित दृष्टिहीनता का शिकार है और बहुत अच्छा प्रशिक्षित डॉक्टर उनके पास उपलब्ध है, लेकिन वो डॉक्टर उनकी आँखों में रोशनी कॉर्निया प्रत्यारोपण से ला ही नहीं सकता है अगर नेत्रदान ना हो। क्यों?
जी जी।
क्योंकि आँखें न खरीदी जाती हैं, न बेची जाती हैं और न फैक्ट्री में बनाई जाती हैं।
जी, बिल्कुल सही।
हाँ, और अभी तक नेत्र जो ट्रांसप्लांट है, इसका इतिहास सौ साल पुराना है और नेत्र बैंकों का इतिहास पचास साल पुराना है, लेकिन लोगों को इसके बारे में पता ही नहीं है।
जी जी। इसके बाद हम जानना चाहेंगे कि जैसा आपने कहा कि पहली बार नेत्र प्रत्यारोपण का कार्य किया गया डॉक्टर कश्यप के माध्यम से और 16 वर्षों के बाद आपके द्वारा फिर ये काम शुरू किया गया, तो हम जानना चाहेंगे कि आज बिहार और झारखंड में नेत्र प्रत्यारोपण की क्या स्थिति है और नेत्रदान की क्या स्थिति है?
देखिए, अगर हम नॉर्थ ईस्ट के राज्यों को छोड़ दें तो झारखंड जो बाकी जो राज्य जिन जहाँ पर नेत्रदान होते हैं उनमें झारखंड का स्थान बहुत नीचे है।
जी।
अगर हम तमिलनाडु की बात करें तो national programme for control of blindness ने उन्हें एक साल का लक्ष्य सात हज़ार नेत्रदान का दिया, आँखों के कलेक्शन का, और उन्हें मिले बारह हज़ार। उसी तरह से गुजरात में पैंसठ सौ दिया, सिक्सटी फाइव हंड्रेड, और उन्हें मिले आठ हज़ार। आंध्र प्रदेश में दिया पाँच हज़ार, एनपीसीबी ने लक्ष्य उन्हें मिले चार हज़ार।
जी, जी।
तेलंगाना में चौंतीस सौ एनपीसीबी ने लक्ष्य दिया और उन्हें दस हज़ार से ज़्यादा मिल गए। तो ये तो विकसित राज्यों की बात हुई। अगर हम अपने अगल बगल के राज्यों की बात करें, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, तो वो भी नेत्रदान के क्षेत्र में हमसे बहुत आगे हैं।
जी।
उड़ीसा में 700 का लक्ष्य था, 1300 से ज़्यादा आँखें मिली। उत्तर प्रदेश में 1000 का लक्ष्य था, 2000 से ज़्यादा आँखें मिली। मध्य प्रदेश में भी 1000 का लक्ष्य था और उनको भी 2000 से ज़्यादा नेत्र उन्होंने एकत्रित किए।
जी, जी।
और हमारे राज्य में 200 का लक्ष्य था झारखंड का, और हमें एनपीसीबी में रिपोर्टेड है 38 नेत्र, जबकि हम लोगों ने 40 नेत्र प्रत्यारोपण किए। तो ऐसा क्यों? वो इसलिए कि हमने 27 नेत्र कलेक्ट किए स्थानीय नेत्रों के दान से और 13 नेत्र हमने कॉर्निया डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से मंगाए।
जी। जी, जी।
तो 27 नेत्र जो थे वो कश्यप मेमोरियल आई बैंक ने एकत्रित किए और झारखंड के जो दूसरे नेत्र बैंक हैं उन लोगों ने 11 नेत्र कलेक्ट किए।
जी, जी, जी।
तो एनपीसीबी के डाटा में 38 आ गया,
जी हाँ।
मगर हमने कॉर्निया डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से भी मंगाए थे नेत्र।
जी।
कॉर्निया डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम क्या होता है? तो पूरे देश में एक कॉर्निया डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है। जिन नेत्र बैंक के पास ज़्यादा नेत्र इकट्ठा हो जाते हैं, उनका यूज़ नहीं होता, तो वो अपने सरप्लस नेत्रों को, कॉर्निया को कॉर्निया डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को भेज देते हैं और कॉर्निया डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से आ, कोई भी नेत्र बैंक जो उससे कनेक्टेड है, उसकी भी एक प्रक्रिया होती है, तो वो उनसे नेत्र बहुत ही सुरक्षित तरीके से हवाई माध्यम से, एयरप्लेन के माध्यम से मंगा सकते हैं।
जी। जी, जी।
तो हमें तेरह नेत्र पिछले साल मिले थे कॉर्निया डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से, क्योंकि हमारे पास सूची लंबी थी। इस साल अभी तक हमें 18 नेत्र कॉर्निया डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से मिले हैं।
मिल चुके हैं।
हाँ,
ये बहुत अच्छी बात है। कहेंगे तो हाँ, झारखंड राज्य के लिए बहुत अच्छी बात है कि जब यहाँ पर नेत्रदान की गति धीमी है, फिर भी किसी तरह से जो उनको ज़रूरत है, उनको ये नेत्र की ज्योति जो है वो मिल रही है। ये बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन बोलेंगे।
धीरे धीरे हो रहा है,
जी हाँ, प्रगति है लेकिन धीरे-धीरे हाँ जी, धीमी प्रगति है।
धीरी है, हाँ धीमी है।
यहाँ पर हम आपसे जानना चाहेंगे कि कश्यप आई बैंक की भूमिका क्या है?
देखिए, कश्यप मेमोरियल आई बैंक में भी काम बहुत ही तेज गति से अभी तक नहीं हुआ है, मगर पूरे राज्य का, जैसा मैंने आपको बताया कि पूरे राज्य के जो पच, जो उन्होंने आंकड़े दिए अड़तीस, उसमें से सत्ताईस हमारे द्वारा कलेक्ट किए गए थे।
जी।
बाकी राज्य के ग्यारह नेत्र जो हैं, राज्य के बाकी आई बैंक से कलेक्ट किए गए थे, जबकि कुल मिला के कॉर्निया डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से जो नेत्र हम मंगाते हैं उसको मिला करके हम लोगों ने कुल, कुल 40 नेत्रों का प्रत्यारोपण किया था, जो कि कम है, हमें उसे ज़्यादा करना है।
जी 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 जी।
क्योंकि कई बार क्या होता है कि नेत्र बैंक काम करते हैं और बाकी नेत्र बैंकों को भी आगे बढ़ना है, क्योंकि कई बार जो नेत्र बैंक, छोटे-छोटे नेत्र बैंक हैं, उनको आंखें मिलती हैं, कॉर्निया मिल जाती है, लेकिन उनके पास कॉर्निया प्रत्यारोपण करने के लिए जो वेटिंग पेशेंट्स की लिस्ट है वो नहीं होती, तो वैसे में जो भी नेत्र हैं वो ख़राब हो जाते हैं। तो इसके लिए दूर दराज के गाँव में जाकर के अगर हम कैंप लगाते हैं तो हमें उससे मिलता है पेशेंट, क्योंकि अभी अभी कुछ दिन पहले पीहू गुप्ता नाम की एक छोटी सी बच्ची, उसके आंखों के कॉर्निया में जन्म से ही एक ट्यूमर जैसा था जिसे डर्मोइड कहते हैं, तो उसको डॉक्टर निधि ने खूंटी कैंप से लाया और बड़ा अच्छे तरीके से उसका नेत्र प्रत्यारोपण, उसका प्रत्यारोपण करके उस भाग को हटा के किया।
जी जी।
तो उसे स्कूल में, समाज में अगल बगल के लोग बड़े बड़ा परेशान करते थे। आज उसके माता पिता डॉक्टर निधि को बहुत ज़्यादा धन्यवाद देते हैं कि उसने उनके जीवन में, परिवार के जीवन में बहुत चेंज लाया, रंग भरा।
रंग भर रहा। जी हाँ।
तो तो जब तक हम गांव-गांव जाएंगे नहीं, कैंप नहीं लगाएंगे, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा मरीज नहीं मिलेंगे, क्योंकि कॉर्निया से दृष्टिहीनता के शिकार जो भी मरीज होते हैं ज़्यादातर गरीब होते हैं, बड़े अस्पतालों की पहुंच से बाहर होते हैं।
जी।
दूसरा कि अगर आप अच्छे से नेत्र प्रत्यारोपण का रिजल्ट नहीं देंगे तो लोगों की आपके ऊपर आस्था नहीं होगी। अगर आप अच्छा काम करेंगे, अच्छा रिजल्ट देंगे, तकनीकी रूप से आपके पास एक्सपर्ट डॉक्टर्स हैं कॉर्निया ट्रांसप्लांट के, तो वैसी स्थिति में अच्छा रिजल्ट देने से, जैसे पीहू शर्मा के गुप्ता के घर में जो हुआ, तो खूंटी में अगल बगल उसने बहुत लोगों को कहा, तो वहाँ से दो तीन मरीज और भी आए कॉर्निया जनित दृष्टिहीनता के शिकार, जो कि बाहर जा रहे थे।
जी जी।
झारखंड में में न करके उन्हें लोगों ने कहा था बाहर जाओ, तो डॉक्टर की एक्सपर्टाइज से भी वहाँ पर प्रभाव पड़ा। तो अभी हमारे आई कश्यप मेमोरियल आई बैंक में निधि गटकर कश्यप के आने से बड़ा तकनीकी रूप से हम हमारा सुदृढ़ीकरण हुआ है, क्योंकि इन्हें इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ ऑप्थेल्मोलॉजी की कॉर्निया की बड़ी सम्मानित फेलोशिप प्राप्त है, जो अभी झारखंड में किसी भी डॉक्टर को कॉर्निया की ये फेलोशिप प्राप्त नहीं है।
जी जी।
और इन्होंने काफ़ी जो स्टैंडर्ड नेत्र प्रत्यारोपण होते हैं उनको हम लोग पेनिट्रेटिंग केराटोप्लास्टी कहते हैं, और जो जो विशिष्ट नेत्र प्रत्यारोपण होते हैं उन्हें हम डाल्क डीसेक कहते हैं। तो जैसे कि होता है कि कुछ बीमारी ऐसी होती है जिसमें कॉर्निया की ऊपरी सतह खराब हो जाती है, तो हम मृतक की कॉर्निया का केवल ऊपरी सतह लगाते हैं, जैसे केराटोकोनस बीमारी, उसमें कई बार डाल करना पड़ता है, कई बार हम लोग पेनिट्रेटिंग केराटोप्लास्टी भी करते हैं। इसी तरह कई कॉर्निया की बीमारी होती है, जैसे वायरल इन्फेक्शन हो गया, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, तो उसमें कॉर्निया के अंदर की सतह खराब हो जाती है, कॉर्नियल डिस्ट्रोफी है, कई कई बुलस केराटोपैथी है, तो उसमें हमें जो मृतक की कॉर्निया है उसका अंदर का भाग लगाना पड़ता है, जिसे हम डीसेक कहते हैं।
जी।
इसमें डॉक्टर निधि कटकर कश्यप का बहुत स्पेशलाइजेशन है बड़ा, और हम ऐसी उम्मीद रखते हैं कि इनके आने से आई बैंक को काफ़ी बल मिलेगा और झारखंड में नेत्र प्रत्यारोपण का प्रतिशत और बढ़ेगा।
जी, तो अब हम डॉक्टर निधि से बात कर लें। हम जानना चाहेंगे कि डॉक्टर निधि, नेत्रदान क्या है? चूँकि ये कार्यक्रम हमारे पूरे झारखंड राज्य में देखा जा रहा है, पूरे जगह पे देखा जा रहा है, तो जो हमारे दर्शक हैं आसान से शब्दों में कैसे समझ पाएँ, इसके बारे में हमें बताइए।
किसी व्यक्ति के मरने के बाद उसकी आँख जब हम निकालते हैं और उस आँख का भाग जब हम किसी कॉर्निया जनित दृष्टिहीनता से ग्रसित पेशेंट के ऊपर लगाते हैं, इस प्रक्रिया को हम नेत्रदान कहते हैं।
जी जी जी। कैसे करें नेत्रदान और अगर हम नेत्रदान करना चाहते हैं तो कहाँ संपर्क करें? अगर ये आज हमारे दर्शकों को बता दिया जाए तो कई बार ऐसा होता है कि कई हमारे दर्शक नेत्रदान करना चाहते हैं लेकिन सही रास्ता नहीं पता होने की वजह से या सही माध्यम नहीं मिलने की वजह से वो नेत्रदान नहीं कर पाते हैं। तो हम चाहेंगे कि आज आप हमें और हमारे दर्शकों को ये बताएं।
भारत में मृत्यु के बाद जो मृत व्यक्ति है उसके निकटतम रिश्तेदार जो है उनको पूरा हक है ये कि आप अपने रिश्तेदार की आँख को डोनेट कर सकें। इसके लिए अपने करीबन कोई भी आई बैंक को फ़ोन कर सकते हैं और डॉक्टर की टीम को इन्फॉर्म कर सकते हैं कि किस समय पर मृत्यु हुई है और डॉक्टर की टीम आके नेत्र लेके जाती है, नेत्रदान नेत्रदान की जो आँख है वो लेके जाती है प्रत्यारोपण के लिए। अगर कोई चाहता है मरने के पहले कि वो नेत्रदान का प्रण ले तो इसके लिए हर आई बैंक में फॉर्म अवेलेबल है। हमारे अस्पताल में भी आके फॉर्म ले सकते हैं और दो विटनेस के प्रेजेंस में उस फॉर्म को साइन कर सकते हैं और ये प्रण ले सकते हैं। अपने रिश्तेदारों को बता सकते हैं कि आपने ये प्रण लिया है कि आपके मरने के बाद आपकी आंखों को दान दिया जाए।
जी जी। यहाँ पे हम छोटी सी बात आपसे जानना चाहेंगे, जैसे कि कई बार होता है कि नेत्र दान शिविर आयोजित किया जाता है और वहाँ पे कई लोग जो हैं वो अपनी इच्छा अनुसार जाते हैं और वो एक फॉर्म भरती हैं, जैसा कि आपने बताया कि आई बैंक में फॉर्म भर के रख सकते हैं और अपने जो सगे संबंधी हैं उनको बतलाते हैं कि मैंने आँख आँख जो है वो डोनेट कर दिया है, मेरे मरने के बाद उसे दान में दिया जाए। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि कोई व्यक्ति की फॉर्म जो है वो नहीं भरा हुआ है, उसकी मृत्यु के बाद उसके सगे संबंधी चाहते हैं कि उसकी जो ज्योति है वो किसी के काम आए, तो क्या ऐसी अवस्था में किसी की भी नेत्र दान करने की जो इच्छा है वो पूरी की जा सकती है?
जी बिल्कुल, जो उनके निकटतम रिश्तेदार हैं जैसे बेटा, बेटी, बहू, आ, उनको ये हक है कि वो उनके नेत्रदान करे, अनलेस उस आ, उस व्यक्ति ने बहुत क्लियरली बोला है कि मैं नेत्रदान नहीं करना चाहता।
जी।
हर व्यक्ति की आंख मृत्यु के बाद नेत्रदान की जा सकती है और आई बैंक को कांटेक्ट करके वो कर सकते हैं।
दे सकते हैं।
यस।
अगर आप जीवित अवस्था में नेत्रदान के लिए कोई फॉर्म नहीं भी भरे हैं तो भी मृत्यु होने के बाद आप दान, उनकी आंख जो है वो दान की जा सकती है। यहाँ पर हम जानना चाहेंगे कि ज़रूर इसमें भी कोई सीमा होती होगी कि हाँ, इस तरह के मरीजों का नेत्र नहीं लिया जाता है या इस तरह के व्यक्ति जो हैं वो नेत्रदान नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम जानना चाहेंगे कि कौन व्यक्ति नेत्रदान कर सकते हैं और कौन व्यक्ति नेत्रदान नहीं कर सकते हैं।
सभी उम्र के लोग, किसी भी सेक्स का आदमी, आ, किसी भी धर्म के लोग, सभी अपनी नेत्रदान कर सकते हैं।
जी जी।
चाहे वो छोटा बच्चा हो या कोई सौ साल का वृद्धक हो, आ, सब नेत्रदान कर सकते हैं। यह डॉक्टर के ऊपर है, वो देखता है कि क्या इंडिकेशन और कॉन्ट्रा इंडिकेशन है।
जी जी।
जैसे कुछ इन्फेक्शन से ग्रसित लोग जैसे एड्स या हेपेटाइटिस बी या हेपेटाइटिस सी या रेबीज़ या आ, खून के कैंसर जैसे ल्यूकीमिया और लिम्फोमा या फिर आँख में जनित कैंसर जैसे रेटिनोब्लास्टोमा या मेलेनोमा, ये सब मरीज़ अपने नेत्रदान नहीं कर सकते। अथवा बाकी सब लोग कर सकते हैं जिनको डायबिटीज़ है, जिनको ब्लड प्रेशर है, अस्थमा है, जिन्होंने अपना मोतियाबिंद का ऑपरेशन कराया है, सब लोग नेत्रदान कर सकते हैं।
जी, अगर जो चश्मा पहन रहे हैं वो भी, जिनकी पता चलता है कि उनको कम दृष्टि या दूरदृष्टि का आ, की समस्या है, क्या वो लोग भी आराम से नेत्रदान कर सकते हैं?
बिल्कुल, वो भी नेत्रदान कर सकते हैं।
जी जी। यहाँ पे आपने बतलाया कि कॉर्निया कॉर्निया प्रत्यारोपण जो है वो विशेष रूप से आप उसमें उपलब्धि हासिल की हुई हैं और कॉर्निया प्रत्यारोपण होता है। लेकिन जब हम हम जैसे सामान्य नागरिक जो है या हमारे जैसे सामान्य लोग जो हैं, जब हम नेत्रदान की बात करते हैं तो हमारे मन में ये कॉर्निया का ख्याल नहीं आता है। हम समझते हैं नेत्रदान यानी नेत्रदान। तो यहाँ पे हम छोटा सा छोटी सी बात आपसे जानना चाहेंगे कि ये कॉर्निया है क्या? क्या कॉर्निया से ही हम देख सकते हैं?
कॉर्निया आँख की सबसे आगे वाली परत होती है, एक पारदर्शी रूपक ये स्ट्रक्चर है।
जी।
इसमें से कांच जैसे लाइट के रेज जाते हैं और देखने में उससे सुविधा होती है। आँख का जो पावर है, ऑलमोस्ट 80 परसेंट पावर ये कॉर्निया की वजह से आता है। तो कभी-कभी जब आँख में कोई इन्फेक्शन हो जाता है या चोट लगने की वजह से आँख में सफ़ेदी आ जाती है या फिर कोई कॉर्निया जनित जो वंशी बीमारी होती है उसकी वजह से, कुपोषण की वजह से यह जो कांच जैसा जो भाग है इसमें से ये अपारदर्शी हो जाता है, इसमें धुंधलापन आ जाता है और उसकी वजह से देखने में असुविधा होती है।
जी। जी जी। जी जी। आपने कहा कि आँख निकालने के मृत्यु के बाद आँख निकाली जा सकती है यानी नेत्रदान किया जा सकता है। तो यहाँ पे हम जानना चाहेंगे कि उसकी क्या समय सीमा होती है या वहाँ पर मृत्यु के बाद जब आँख निकालने की बात होती है या नेत्रदान की बात होती है तो क्या-क्या परिस्थितियाँ होती हैं?
मृत्यु के बाद चार से छः घंटे के अंतराल में आई डोनेशन करना उपयुक्त है। इस समय मृत्यु होने के बाद अगर परिजन तुरंत अपने निकटतम आई बैंक को फ़ोन करते हैं तो टीम जल्द से जल्द निकल जाती है उनके घर के लिए।
जी।
तो चार से छः घंटा उपयुक्त टाइम है, इस अंतराल में हो जाना चाहिए।
जी। इस बीच में कोई विशेष देखभाल की भी ज़रूरत पड़ती है?
मृत्यु होने के बाद ध्यान रखिए कि जो परिजन की आँख है वो पूरी तरह से बंद है।
जी।
अगर कमरे में फ़ैन चल रहा है तो उसको बंद कर दें, एसी की सुविधा अगर उपलब्ध है तो उसको चालू कर दें। और जो मृत व्यक्ति का माथा है उसको थोड़ा ज़मीन से ऊपर रखना होता है, तो कं, कंधे के नीचे, सर के नीचे दो तीन तकिया लगा सकते हैं जिससे सर थोड़ा छः इंच ऊपर रहे।
जी, जी, जी।
अगर कोई प्लेन एंटीबायोटिक ड्रॉप है तो वो आँख में डाल सकते हैं थोड़े थोड़े टाइम में, जिससे इन्फेक्शन ना हो। और आँखों के ऊपर गीली ठंडी रुई रख सकते हैं, तब तक टीम आने तक ये सब बातों का ध्यान रखें।
जी, जी। कई बार होता है कि अस्पताल में मरीज उपस्थित है और उसके बाद कहीं से कॉर्निया जो है वो दान होकर आया, तो आसान है कि तुरंत नेत्रदान की प्रक्रिया जो है वो पूरी हो सकती है। लेकिन कई बार होता है कि मरीज अस्पताल में नहीं है या उसके उसकी उतनी मांग नहीं है और इधर कॉर्निया आ गया, तो कितने दिनों तक ये कॉर्निया जो है वो सुरक्षित रह सकती है?
अब कॉर्निया एक दिन से लेकर तीस दिन तक अच्छे से प्रिजर्व किया जा सकता है।
जी।
जो पेशेंट हमारे पास आते हैं उन उनकी जांचें बची होती है या वो उस वक्त ऑपरेशन कराने में असमर्थ होते हैं, उनकी हम एक वेटिंग सूची बनाते हैं।
जी, जी।
उसमें उनका डिटेल फ़ोन नंबर, एड्रेस सब लेते हैं। और जब भी कोई आँख आती है और उस व्यक्ति पे हमें लगता है कि उस व्यक्ति के लिए ये उपयुक्त है, तो हम उनको फ़ोन करके तुरंत बुलाते हैं और उस अंतराल में हम लोग बीच में आँख को प्रिजर्व करके रखते हैं। अब बहुत नए नए मीडिया आ गए हैं जिसमें आँख की पुतली को रखा जाता है, कॉर्निया को, और जब तक ऑपरेशन नहीं होता है तब तक वो स्वस्थ रहती है।
जी, जी। जी। जब हम बात कर रहे हैं झारखंड में, भारत में, तो हम जानना चाहेंगे कि अगर नेत्रदान की प्रक्रिया है तो इसमें लगभग कितने खर्च होने की संभावना आ जाती है या ये सामान्य नागरिक की पहुंच में है?
आयुष्मान से तो है, क्योंकि अभी आयुष्मान जो योजना बनाई है माननीय प्रधानमंत्री ने, ये बहुत अच्छी योजना है।
जी। जी।
और इस योजना में जो मोतियाबिंद, रेटिना की बीमारी, कॉर्निया प्रत्यारोपण की बीमारी, ये सभी बीमारियों के लिए एक मॉडरेट अमाउंट फिक्स किया गया है, मिनिमम अमाउंट, जिससे कि गांव देहात के दूर दराज के गरीब मरीज भी अच्छे अस्पतालों में आकर के नेत्र प्रत्यारोपण या मोतियाबिंद का ऑपरेशन या पर्दे का ऑपरेशन करा सकते हैं।
जी। जी जी।
अब ये डिपेंड करता है कि वह अस्पताल आयुष्मान योजना से जुड़ा है कि नहीं।
जुड़ा है है कि नहीं? जी है।
तो कश्यप मेमोरियल आई हॉस्पिटल आयुष्मान योजना से पूरी तरह जुड़ा हुआ है और झारखंड के दूर दराज के गरीब इलाके के कोई भी मरीज जिसे मोतियाबिंद ऑपरेशन या कॉर्निया प्रत्यारोपण की ज़रूरत है, पर्दे में खराबी है उसकी ज़रूरत है, तो वो आ सकता है।
जी। जी। जी जी। अब सबसे बड़ी बात है कि कन्या नेत्रदान की तो हम बात कर ही रहे हैं, लेकिन आँखों की सुरक्षा की भी बात कर ले तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा और जो हमारे दर्शक देख रहे हैं वो भी थोड़ा सा लाभान्वित हो जाएँगे। जैसे कि अभी तक की जितनी भी जानकारी मिली उससे वो तो ज़रूर ही लाभ उठाएँगे। तो हम जानना चाहेंगे कि हम अपनी आँखों की देखभाल के लिए किन किन बातों का ख्याल रखें।
ऑपरेशन इसके पहले
सारी
छोटे बच्चों का, जैसे कि छोटे छोटे
छोटे बच्चों का।
सॉरी जी हाँ।
बच्चे होते हैं, तो सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि छोटे बच्चों को ज़्यादातर आउटडोर गेम्स के लिए प्रेरित करें। वो घर के अंदर बैठ के टीवी ना देखें, क्योंकि घर के अंदर ज़्यादा नज़दीक का काम करने से माइनस पावर बढ़ता है। दूसरी की गुल्ली डंडा और जितने भी शार्प ऑब्जेक्ट हैं उनसे ना खेलें, क्योंकि ये जो पेंसिल वगैरह से जो खेलते हैं कई, तो इससे कॉर्निया पे चोट लग जाती है और कॉर्निया जनित दृष्टिहीनता का बहुत बड़ा परसेंट दिक्कत, बहुत बड़ा उस पर रिस्क होता है।
जी जी। नुकीली चीज़ें जो होती हैं।
फिर जैसे कि फेविकॉल आँख में लगा लेते हैं बच्चे, फेविकॉल चिपका के कॉर्निया पे चले आते हैं, नुकीले पेंसिल वेंसिल से करते हैं, गुल्ली डंडा ये सब लग जाता है। तो ये सब हम कहेंगे कि बच्चे इस तरह के चीज़ों से माता पिता उनको बचाएँ और बाहर के जो आउटडोर गेम्स हैं उनको खिलाएं।
जी जी।
और आँखों में अगर कुछ पड़ जाता है तो वैसी स्थिति में आँखों को मले नहीं, आँखों को पानी से लगातार धोकर अपने नज़दीक के नेत्र विशेषज्ञ की सलाह लें और इस तरह अपने आँखों की देखभाल करके अपनी रोशनी को वो सुरक्षित रख सकते हैं।
जी। जी जी। कई बार ऐसा होता है, जैसा कि आपने जिक्र किया, कई बार ऐसा होता है कि बच्चे जो हैं बाहर खेल रहे हैं तो धूल धुक्कड़ तो पड़ता ही है। कई बार वो आसानी लड़ाई झगड़े में क्या होता है, वो नुकीली चीज़ों का जगह
धूल धक्कड़ तो बिल्कुल ही आँख में चला जाए तो मलना नहीं है, बिल्कुल नहीं मलना है, बल्कि ठंडे पानी से उनके माता पिता को चाहिए कि उनकी आंखों को धोएं और जब तक धोते रहें तब तक उनको आराम ना हो जाता है और उसके बाद उनको नेत्र विशेषज्ञ से मिलाएं।
जी। जी हाँ, ज़रूरी है कि आप नेत्र जब भी आँखों से जुड़ी कोई भी समस्या हो तो अपने से कोई भी रिस्क ना लें, तुरंत ही नेत्र विशेषज्ञ से संपर्क करें और जिस तरह की बातें या जिस तरह का सुझाव वो देते हैं उसे ज़रूर ही अपनाएं। और मैडम, आप चूँकि हमारे बीच में आई हुई हैं और नेत्रदान पखवाड़ा चल रहा है और जैसा कि आपने बतलाया कि आंकड़ों में हमारा राज्य जो है वो बहुत पिछड़ा हुआ है, तो उनको प्रोत्साहित करने के लिए क्या करना चाहिए, बहुत ही कम शब्दों में हम आपसे जानना चाहेंगे।
हम चाहते हैं कि पूरे झारखंड स्टेट के जो लोग हैं, जो देख रहे हैं ये प्रोग्राम, वो ये बात समझे कि नेत्रदान से बहुत ही महादान है। मृत्यु के बाद शरीर को या तो जलाया जाएगा या दफनाया जाएगा, उस आँख का बाद में कोई मोल नहीं है। परंतु अगर वो नेत्रदान करते हैं, अगर करके जाते हैं, तो किसी व्यक्ति के ज़िंदगी में बहुत अच्छा होगा।
किसी की आँखों से अपनी दुनिया देख सकते हैं। डॉक्टर भारती और डॉक्टर निधि, आप हमारे बीच में आए, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और अब हम अपने दर्शकों से लेते हैं विदा। जोहार।